चीन के लोग अपने अजीब और गरीब खाने के लिए दुनिया भर में जाने जाते हैं मगर यहाँ एक शेफ को कोबरा साप का सूप बनाना भारी पड़ गया दरसल दर्शुर चीन के गौंग डौंग प्रांट के फोशान सिटी के रहने वाले शेफ पंग फैन इंडो चाइनीज स्पिंग कोबरा साप के मासे बना सूप तयार कर रहे थे तब ही उन्हें साप के कटे हुए फंड ने डस लिया दरसल चीन में जहरीले कोबरा साप के मासे बने सूप को लोग काफी पसंद करते हैं जारतर रेस्टोरेंट में यह सूप मिलता है शेफ पैल फैन ने स्पिंग कोबरा का सिर काटने के बाद सूप बनाने में 20 मिनट का समय लगाया इसके बाद शेफ किचिन की सफाई करने लगे कुछ समय बाद शेफ ने साप के कटे हुए सर को कचरे के डिब्बे में फैकने के लिए उठाया तभी अचानक कटे हुए फन ने शेफ को दस लिया एक रेस्टरंट के अती थी 44 वर्ष ये लिनसन ने कहा कि मैं अपनी पतनी के जरन दिन के रिए रेस्टरंट में खाना खाने आया था तभी अचानक काफी हंगामा हुआ हमें नहीं पता था कि वहां क्या हो रहा है लेकिन रसोई से चीखे सुनाई दे रही थी तो वहीं एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि यह एक बहुत ही असामान ने मामला है यह सिर्फ एक दुरगट नापर्तीत होती है शेफ को बचाने के लिए कुछ भी नहीं किया जा सकता था केवल डॉक्टर ही उनकी मदद कर सकते थे बता देगी कुछ देशों में यह माना जाता है कि सांप का मास खाने से रहसे में स्वास्थे लाब होते हैं जिसके कारण कुछ पिरजातियां विलिव्ट होने के कगार पर हैं चीन में इंडोर चाइनीज स्पेंड कोबरा सांप का शिकार काफी होता है और वहां के लोग इ दिश मानते हुए काफी पसंद करते हैं और हमेशा जादता रुपई है खाया जाता है